हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Raghav e learning पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे औषधि, सजावटी व मसाले वाले फसलों की खेती, BSc agriculture 7th semester, ठीक है। इसके टॉप 50 क्वेश्चन हम लेके आए हैं, जो एक आने वाली आगे जो परीक्षा आपके आने वाली है उसमें आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है 7th semester एक पीक पॉइंट होता है, अगर यहाँ पे आपकी बैक लग जाती है तो आपकी bsc agriculture 4 साल के बजाय 5 साल में पहुँच जाएगी, ठीक है। और मुझे तो आप जानते ही हैं, मेरा नाम है राघव पाठक। तो चलिए शुरू करते हैं आप आगे वाला अपना वीडियो। दोस्तों पहला क्वेश्चन है हमारा, कैसिया एंगस्टिफोलिया में एल्केलाइड्स पाया जाता है, तो वो हमारा एल्केलाइड्स होता है दोस्तों सोनोसाइड, ठीक है। कैसिया एंगस्टिफोलिया में हमारा एल्केलाइड्स पाया जाता है सोनोसाइड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जेट्रोफा क्यूरकस में एल्केलाइड्स पाया जाता है, तो जेट्रोफा में हमारा पाया जाता है जेट्रोफिन। दोस्तों नाम से पता चलता है जेट्रोफा से जेट्रोफिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्लोरोफाइटम बोरीविलेनम में एल्केलाइड्स पाया जाता है, तो वो हमारा एल्केलाइड्स पाया जाता है सेपोनिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्लांटेगो ओवाटा में एल्केलाइड्स पाया जाता है, प्लांटेगो ओवाटा में एल्केलाइड्स पाया जाता है, तो वो हमारा होता है रलमोम। सनाई की फलियों में एल्केलाइड्स की मात्रा पाई जाती है, ठीक है, तो वो हमारी होती है दोस्तों 4 से 5%, और इसकी पत्तियों में कितनी होती है, 2 से 3%, ठीक है। फलियों में होगी 4 से 5% और पत्तियों में होगी 2 से 3%। आगे बढ़ते हैं, एलोए बारबेडेंसिस में एल्कलाइड्स पाया जाता है, तो वो हमारा पाया जाता है दोस्तों एलोइन, नाम से पता चलता है एलोए बारबेडेंसिस में एलोइन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विंटर चेरी में एल्कलाइड्स पाया जाता है, तो विंटर चेरी में देखियो विथानिया सोमनीफेरा, विंटर चेरी का जो नाम है वो विथानिया सोमनीफेरा वैज्ञानिक नाम होता है दोस्तों, तो उसमें विथेनिन और सोमनीफेरिन देखिए दोनों आ गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नीम में एल्कलाइड्स पाया जाता है दोस्तों, नीम में निबोली में पाया जाता है एजाडिरेक्टिन, ठीक है। निबोली में जो एल्कलाइड्स पाया जाता है उसे कहते हैं एजाडिरेक्टिन, ठीक है। एजाडिरेक्टिन इंडिका, इसका नीम का जो बॉटनिकल नाम होता है वो एजाडिरेक्टिन इंडिका, ठीक है। तो इस वजह से एजाडिरेक्टिन इसमें पाया जाता है। नीम की उत्पत्ति कौन सी भाषा से हुई दोस्तों? नीम हमारा भारतीय पेड़ है और इसकी उत्पत्ति संस्कृत भाषा से हुई है, ठीक है। अगला, तुलसी में कौन सा एल्कलाइड्स पाया जाता है? तुलसी में पाया जाता है दोस्तों ओसमीन, तुलसी में पाया जाता है ओसमीन, याद रखिएगा, तुलसी में पाया जाता है ओसिमीन। आगे बढ़ते हैं, बेलाडोना में एल्कलाइड्स पाया जाता है, बेलाडोना में दोस्तों एल्कलाइड्स पाया जाता है एट्रोपाइन, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, निम्न में संकटग्रस्त जाति है, वो हमारी दोस्तों इंडियन बेदलिया, ये हमारी एक संकटग्रस्त जाति है। आगे बढ़ते हैं, अफीम में उपस्थित कौन से एल्कलाइड्स के कारण लत पड़ जाती है? दोस्तों वैसे तो इसमें नॉर्कोटिक, कोडीन, पापावरिन सब होते हैं, लेकिन जो लत होती है वो मार्फिन के कारण पड़ जाती है, ठीक है।
आर एस वन किस्म है, तो आर एस वन हमारी किस्म है अश्वगंधा की, ठीक है। अश्वगंधा इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि घोड़े जैसी गंध आती है इसकी जड़ों में, ठीक है। इंडियन स्नेक रूट माने स्नेक माने सर्पगंधा, ठीक है। इतना तो आप अपना आईक्यू लगाइए तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। गूगल में टैपिंग की क्रिया तने की कितनी मोटाई होने पे करते हैं, तो वो करते हैं साढ़े सात सेंटीमीटर मोटाई जब तना होता है गूगल का तब उसमें टैपिंग की क्रिया कर देते हैं, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन, पागलपन के उपचार में काम आता है, ठीक है। पागलपन के उपचार में हमारा दोस्तों काम आता है सर्पगंधा, और विभिन्न प्रकार के उपचार में भी ये काम आता है सर्पगंधा, ठीक है। गूगल का कुल है, ठीक है, गूगल का कुल हमारा है ब्रूसरेसी। आगे बढ़ते हैं, गूगल का उपयोगी भाग है, देखिए गूगल का उपयोगी भाग होता है रेजिन, जो उसका गोंद निकलता है वो उपयोगी भाग होता है, ठीक है, और गोंद को रेजिन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, सर्पगंधा का कुल है, सर्पगंधा का कुल है, तो बीस का हमारा एपोसाइनेसी हो गया, ठीक है, एप। आगे बढ़ते हैं, सर्पगंधा का उपयोगी बात है दोस्तों, इसकी जड़ें उसकी उपयोगी होती हैं सर्पगंधा की। आगे बढ़ते हैं, बेलाडोना कौन से कुल का पौधा है, बेलाडोना कौन से कुल का पौधा है, तो दोस्तों बेलाडोना हमारा जो है वो सोलनेसी कुल का एक पौधा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो दोस्तों देखिए निश्चेतक के रूप में काम लेते हैं, निश्चेतक के रूप में काम लेते हैं दोस्तों। पहले तो हम मेडिकल साइंस में हम अफीम का यूज करते थे, आजकल तो बहुत सारे इंजेक्शन आ गए हैं, ठीक है, लेकिन पहले निषेधक के रूप में अफीम का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। बेलाडोना का उत्पत्ति स्थल है दक्षिणी और मध्य यूरोप, ठीक है। अफीम के फल का प्रकार होता है, अफीम के फल का प्रकार होता है कैप्सूल, अफीम का फल कैप्सूल के टाइप का होता है, ठीक है। तुलसी की बीज दर होती है ढाई सौ ग्राम, दोस्तों ये ऊपर नीचे हो गया, ठीक है, तुलसी वाले पे हम लोग थे। तुलसी की बीज दर होती है ढाई सौ ग्राम प्रति हेक्टेयर, ठीक है। एक हेक्टेयर में बारह पॉइंट फाइव लगभग बीघा होता है, ठीक है। तुलसी का कुल है, तुलसी का कौन सा कुल है दोस्तों, सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन हमारा, लेबिएटी, तुलसी जो है लेबिएटी कुल का पौधा है, ठीक है। नीम का कुल है, नीम का हमारा कुल है मोलिएसी, मेलिएसी, ठीक है। नीम का उपयोगी भाग है दोस्तों, वैसे तो नीम की पत्तियां भी उपयोगी होती हैं, बीज भी उपयोगी होता है, फल भी उपयोगी होता है, लेकिन जब आपको दिखाई पड़ेगा क्वेश्चन तो आप उसमें हमेशा बीज पर टिप कीजिएगा, ठीक है। नीम का जो उपयोगी भाग है वो बीज है, इसको निबोली भी गांव में बोलते हैं, ठीक है। अश्वगंधा में जड़ का ऊपरी भाग जिस छिलका पतला, लंबाई सात सेंटीमीटर, व्यास एक से डेढ़ सेंटीमीटर होता है, उसे रखा जाता है ग्रेड ए में। दोस्तों अश्वगंधा के चार ग्रेड होते हैं, ठीक है। सबसे लास्ट वाला जो बचता है उसको ग्रेड डी में रखा जाता है, और ये थोड़ा सा सबसे जो गुड क्वालिटी का होता है वो ग्रेड ए में होता है। अश्वगंधा में जड़ों की उपज होती है, अश्वगंधा में जड़ों की उपज होती है पाँच से छः क्विंटल प्रति हेक्टेयर, ठीक है, पाँच से छः क्विंटल प्रति हेक्टेयर। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान में दोस्तों दिक्कत कर रहा है, मैं थोड़ा गलत जगह टाइप कर देता हूँ। <clears throat> राजस्थान में अश्वगंधा का सर्वाधिक उत्पादन होता है दोस्तों, ये झालावाड़ में होता है। राजस्थान के झालावाड़ में सर्वाधिक अश्वगंधा का उत्पादन होता है। अश्वगंधा में बीज दर होती है, वो होती है आठ से दस किलो प्रति हेक्टेयर, ठीक है। द्वितीय शिलाजीत सफ़ेद मूसली सबको पता है, ये सफ़ेद मूसली बहुत सारे चीज़ों में काम आती है, ठीक है। ग्वारपाठा का उत्पत्ति स्थल दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका, ठीक है। ग्वारपाठा का होता है दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका। ग्वारपाठा का प्रवर्धन किया जाता है गुलकंद, ठीक है। ग्वारपाठा का एक किलो जेल प्राप्त करने के लिए चार किलो, ठीक है, चार किलो पत्तियां चाहिए एक किलो जेल प्राप्त करने के लिए। भारत में सर्वाधिक सफ़ेद मूसली का उत्पादन होता है और वो दोस्तों हमारा होता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। भारत में सर्वाधिक सफ़ेद मूसली का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। फर्स्ट एड प्लांट किसे कहते हैं? वो हम कहते हैं ग्वारपाठा को। अब आप सब सोच रहे होंगे ग्वारपाठा क्या होता है दोस्तों, ग्वारपाठा एलोवेरा होता है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे, आपको सारे क्वेश्चन याद में आ जाएंगे, ठीक है। ग्वारपाठा जो है उसको एलोवेरा कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। पेट से संबंधित रोगों के उपचार में काम में लेते हैं, तो वो हम काम में लेते हैं इसबगोल को। पेट से संबंधित जितने भी उपचार हैं वो उसके काम में इसबगोल काम आता है, ठीक है। आर सी फाइव किस्म जो है वो किसकी है? आर सी फाइव जो किस्म है वो दोस्तों सफ़ेद मूसली की किस्म है, ठीक है। आप, मैं बोल रहा हूँ ये टिक थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। सफ़ेद मूसली फसल है, रबी की है, खरीफ की है, जायद की है, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारी फसल है खरीफ की, सफ़ेद मूसली खरीफ की फसल है। आगे बढ़ते हैं। सफ़ेद मूसली की कंदिल जड़ों में अधिकता होती है कैल्शियम की, ठीक है। सफ़ेद मूसली में कैल्शियम की अधिकता होती है। तो ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये आंसर के सहित आपको हमारी वेबसाइट में मिल जाएंगे और हमारी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। अगर आपको वीडियो नहीं देखना है, आपको डायरेक्ट पढ़ना ही है, तो आप हमारी वेबसाइट में जा सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक मिल जाएगी, ठीक है। भारत में सर्वाधिक रतनजोत का उत्पादन होता है, वो होता है राजस्थान में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रतनजोत में प्रूनिंग होती है मार्च। आगे बढ़ते हैं। ए एल एफ टी किस्म है, ए एल एफ टी किस्म है दोस्तों सनाई की। सनाई की बीज दर होती है, सनाई की बीज दर हमारी होती है दस किलो प्रति हेक्टेयर। रतनजोत में पौधरोपण दूरी रखते हैं टू इंटू टू मीटर। रतनजोत का उपयोगी भाग होता है, तो रतनजोत का उपयोगी भाग होता है बीज, ठीक है। रतनजोत का उपयोगी भाग बीज। सफ़ेद मूसली का उपयोगी भाग होता है, सफ़ेद मूसली का उपयोगी भाग होता है जड़, ठीक है। तो दोस्तों मुझे लगता है सारे क्वेश्चन आपने ध्यान से देख रखे हैं और आगे जो वीडियो आएंगे वो भी आपको अच्छी तरीके से आपको प्राप्त हो जाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच जाएं और आपने देख लें, जिससे कि आने वाले पेपर में आपको।